हेलो एप्रिवान, नमस्ते, सस्टेकार अदाब जैश्र कृष्ण, I hope आप सभी बहुत अच्छे होगे समुद्र तो हम सबने देखा है, फिर चाहे वो रियल लाइफ में हो, टीवी शोस में हो, या हमारे स्मार्ट फोन्स में हो पर क्या आपने कभी सोचा है, कि समुद्र कार मीला ही क्यों होता है, सोचे सोचे पर सीवी रमन में ना सर्फ यह चीज सोची, पर इसके लिए काम भी किया और 28 फेबरी 1928 में हमें रमन इफेक्ट दिया, और इसी दिन को इंडियन गवर्मेंट ने नेशनल साइन्स डे के रूप में डिक्लेय कर दिया, सो हैपी नेशनल साइन्स डे टू यू और तौगत है आप सभी का मेरे चानल जानो अंडिया आज मैं बताती हूँ आपको कुछ ग्रोचक बातें सहर सीवी रमन के जीवन से जुड़ेंगे इनका पूरा नाम चन्रशेखर वेंकर टरमन था और इनका जन्द 7 नेवंबर 1888 में तिरुचुरा पल्ली में हुआ था ये एक साधारर से परिवार से थे इनके पिताजी एक लोकल हाई स्कूल में टीचर थे एक इंटर्वी में इन्होंने बताया था He was born with a copper spoon in his mouth and his father earned 10 pennies per month और पंदरा साल की उम्र में ही उन्होंने अपनी schooling के एक मद्राश यूनिवस्टी में however और वहां उन्होंने physics में टॉप किया जिसके लिए encryडल भी मिला और graduation के टाइम में ही उनका पहला research paper जिसका नाम था diffraction of light वो छपा और फिर उन्होंने MMA admission लिया जहां उनके प्रोफेसर ने उन्हें साइंस classes skip करने के लिए allow कर दिया क्योंकि वह जानते थे कि उन्हें इसकी कोई नीड ही थी मात्र 19 साल की उम्र में उन्होंने इंडियन finance service जोइन किया और यूरोप के लिए वो अपनी पहले trip पर गए वो नाएक एक billion student थे पर उनके मन में हर पल एक जिग्यासा रहती थी कि उनके आसपास क्या हो रहा है कैसे होता है क्यों होता है और यही जिग्यासा इस जिग्यासा ने उन्हें सोचने पर मजबूर कर दिया कि Mediterranean Sea का रंग नीला ही क्यों होता है इतिहास तो उसी दिन लिख गया था जब उनके दिमाग में ये question आया कि समुतका रंग नीला क्यों है और इसके बाद से उन्होंने इस पर कांग किया और 28 फेबरी 1928 में हमें रमन एफेक्ट दिया जिसे इंडियन गवर्मेंट ने नेशनल साइंस डे के रूप में डेकलाए कर दिया अब आते हैं में टॉपिक पर जिसलिए आज कर दिन सेलिब्रेट किया जाता है जिसलिए सर्ज सीवी रमन को नोबल प्राइज मिला आखिर रमन एफेक्ट है क्या जब भी कोई मोनोक्रोमेटिक लाइट किसी ट्रांस्परेंट मटेरियल पर गिरती है अब आप सोच रहे होंगे मोनोक्रोमेटिक लाइट क्या होती है ऐसी लाइट जिसमें सिंगल वेवलेंथ और सिंगल आम्प्रिडूड ने उसे हम मोनोक्रोमेटिक लाइट करती है तो जब भी कोई मोनोक्रोमेटिक लाइट किसी ट्रांस्परेंट मटेरियल पर गिरती है स्काटर करती है और उसमें उस एंप्रीड़ और वेवलेंद वाली लाइट के साथ साथ कई और भी फ्रक्वेंसी और अब अब दो तो हम सबने देखा है रेंबू में कलर्स होते हैं वालेट इंडिगो ब्लू ब्रीन यलो ओरेंज रेड्ट जिप्यूर तो हम सबने पढ़ा ह है तो वोयलेट जो होता है वह सबसे कम एबलेंग का होता है और सबसे हाई ऐबलेंग कह आगा मैं यों पाये ऑटेसी चे फीफ में किसी नहीं ढलती गवाग योग reduce तो जो C होता है, water होता है, C water, वो highest wavelength को absorb करता है, highest wavelength होती है red, वो से absorb कर लेका है, लेकिन, suppose करियो, कोई material है yellow, तो वो material हमें क्यों दिखता है, क्योंकि वो reflect चड़ता है, इसी लिए, तो C जो होता है, वो highest wavelength को absorb करता है, और lowest wavelength को reflect कर देता है, अब lowest wavelength होती है, वोलेट की, लेकिन जो sun से light आती है, उसमें वोलेट, इंडिगो, इनकी quantity बहुत कम होती है, इसलिए reflect होती है blue color, और हमें C का पर है blue दिखता है, और ये explanation दिया गया था रमन सर के द्वारा, और इस वज़े से उन्हें मेरा नोबल को लगता है, और इस ही principle को use करते हुए, डिजाइन किया गया रमन स्कानर्स, रमन स्कानर्स का use कही जगे होता है, जैसे कि नार्कोटेक्स, स्क्वाइट्स में, इस्प्रोजेस कारिनाक, हमें को सब्सक्राइए जगे होती है, तो को साथे के लिए ट्रमन स्कानर्स का पाद उन्होंने बहुत सारे काम किये, बहुत सारी खोजे की, और 1954 में उन्हें भारत रत्न मिला, इसके बाद उन्होंने कई सारे अबॉर्ड जीते हैं, जैसे कि मैट्यूची अबॉर्ड, फ्रांक्लिन पीस प्राइज, ह्यूक्स अबॉर्ड, 21 नावंबर 1970 में भारत ने मोट रत्न को दिया, आप भी अगर उन्हें ट्रिब्यूट देना चाहते हैं, तो आईए, जानिये उनके बारे में, उनकी खोज के बारे में, और जादा से जादा इस वीडियो को शेयर किजिए, लाइक करिए, और सब्स्राइब करिए मेरे चानल जानो इंडिया को,